हाई अबिर्बよね कैसे mouse आयो एक आसा a4 आप सब वहाइं है तो इस फिरियो मेस आप लेकर आई हूं कुछछ बहुती इजी बहुत सिंपल है अगर्मियों वाया है is तो आपके आप पसंद आने वाल में वाले हैं तो चलिए वीडियो को शुरू कर दो करते हैं तो सबस्ते है स्फ्रेंट के लिए ना यहां मैं फरंट बॉनरा रही हूं पफ को उपर की तरफ लेकर जाना है आप जैसा पॉफ बनाना चाहति है जितना बाल लेना चाहती है ले सकती है उसके बाद यहां पर बॉबी पिन के अरल्ब से और अच्छा सा एक पॉनि तेल बना लीजे गर्मियों के लिए यह वाला हैस्टाइल बहुत जादा ईजी है यहां पर हम अपने पॉनि टेल को और जादा अच्छा दिखाने के लिए उसमें बहुत जादा और उसको हाई दिखाने के लिए न थोड़े से बालो को आप इस तर यह बहुत ही जादा इजी वाला है स्टाइल है एक बाव जरू ठ्राइ कीजिएगा बढ़ते हैं हम दूसरे हैस्टाइल की तरफ जो की होने वाला है हमारा इसी में फ्रंट पफ को हम आगे छोड़ देते हैं पीछे के जो बाल है उसके हम दो सेक्शन इस तरीके से निकाल ले रबर पेंट सोरी बॉबी बिन के हल्प से उसे अच्छे सा सिक्यूर कर देंगे अब इस वाले बन को थोड़ा सा और वाल्यूम देने के लिए उसों हम ट्विस्ट थोड़ा थोड़ा उसे बाहर की तरफ पुल करेंगे इससे उसमें बहुत जादा वॉल्यूम एड़ हो ज नेक्स्ट है स्टाइल की तरफ हम बढ़ते हैं और इसके लिए मैं अपने फ्रंट के बालों को खोल लूँगी देन फ्रंट के बालों को इस तरीके से थोड़े थोड़े स्ट्शन निकाल के ना ट्विस्ट करती जाओंगी इस तरीके से जैसा कि मैं वीडियो में कर रही अच्छे से आपके बाल को सिक्यूर कर देना है दोनों तरफ आपको सेम करना है सेम करने के बाद आपको क्या करना है कि सारे बालों को पीछे की तरफ लेकर जाना है और पॉनिटल बनाना है तो यहां पर अच्छे से मैं पॉनिटल बना लूँगी जब आप पॉनिटल बना तो यहां पर मैं क्या कर रही हूँ ना कि मैंने एक यहां पर डोनट लिया है डोनट का यूज करके बहुत ही अच्छा सा इसमें मैं हैर स्टाइल आपको दिखाऊंगी इस डोनट को आपको पॉनिटेल में इस तरीके से जस्ट डालना है अपने बालों को दो सेक्शन में पार्टी वेडिंग फंक्शन किसी में भी कैरी कर सकते हो बहुत जादा अच्छा लगता है इस तरीके से मैंने बालों को ना दो सेक्शन लिया है और फिर उसे ट्विस्ट करते हुए डोनट के चारो तरफ इस तरीके से घुमाते हुए मैंने क्या किया है कि बॉबी पिन के लिएर पर केरी कर सकती है बहुत ही जादा अच्छा लगता है यह और गर्मार hail में तो इस तरीके का हाय स्टाइब बहुत ही साधा अच्छा लगता है कंफरेगल बी रहता है आप रहेंगी आपके बाल इरिटेट अःड़ भी नहीं करेंगे आपको और गर्मिया भी लगे जिस तरीके से मैं आपको दिखा रही हुने हो बहुत सिंपल है यह सिर्फ एक क्लचर का यूज करना है और आपका मैसी बन यहां पर रेडी हो जाएगा यह मेरा फेवरेट हैस्टाइल है जब मेरे पास कुछ भी नहीं होता है जटपट सा बस सिंपल सा दो सेकेंड में बनने बहुत से कर दो दो सकती है और यह बिल्कुल भी खुलता नहीं है यह बल्कुल भी नहीं खुलेगा यह बहुत एजी हैस्टाइल है आप ट्राइक करके बताएगा मुझे आपको कैसा लगा बढ़ते हैं नेक्स्टाइल की तरफ चुकि होने वाला है हमारा कुछ इस तरीके का फ्रेंट से मैंने यहां पर प्राटिशन किया है इस तरीके के फिंगर के हैल्प से मैंने अपने बालों को अंदर की तरफ ले गई और इस तरीके से पकड़ कर मैंने बॉपी पिन के हल्प से सिक्यूर कर दिया है आप देखें कि यहां पर कितना अच्छा सा यहां पर बहु जाए और अच्छे से पकड़ कर एक पॉनिटेल बनाना है तो यहां पर ऑवियस यहां पर घर्मी है बहुत जादा गर्मी है गर्मी को ध्यान में रखकर में है इस तरी के खूले नहीं पूरवी बन्दे उंगे जो आपको च्भूर को यहांना द refuseपनेखर और अपन की सब्सक्राइब को करने मनें इस सबसे में next hair style के लिए मैं यहां पर अपने सामने के जो बाल है ना फ्रंट वाले हैर इस तरीके से मैं पकड़ रही हूँ बॉबी बिन के हर्प से सिक्योर कर रही हूं तोनों तरफ के बालों को सीम तरीके से करना है और फ्रंट से आप चाहिए तो थोड़ा थोड़ा बाल निकाल सकती ह है यापकी उपर है अपड उसके बाद यहां पर सारे ड़्ल को मैं पीछे की तरफ ले कर जा रही हूं पीछे की तरफ ले कर जाने के बाद आपको पाणी टेल बना देनी है रबर पैन्ट इस तरीके से लिजिए पॉनिदेल सारी बालों को भी से निकालते हुए ऽालों गोंगे बॉर के अछी के नीकाल कर दो आओंगी और उसके आद देखिए कि मैं आपर क्या कर रही हूँ यह वूद ही सटाइलarm है निपादा त्रका से निकालत भी आइज़ेते हैं एक तरह कर दो चाले में ऊथ सबलन homeless सारे बालों को अंदर की तरफ मोड़ते हुए लेकर गई और इस तरीके से मैंने अंदर की तरफ सब को डाल दिया उसके बाद जितने भी बचे कुछे बाल है ना आप बॉबी पिन के हल्प से सिक्यार कर ले यह बिल्कुल भी नहीं खुलेगा और बहुत ही ज्यादा खूबसूरत भी लगता नेक्स्ट है स्टाइल के लिए मैं यहां पर एक तरफ के बाल को इस तरीके से मैंने ट्विस्ट किया दूसरी तरफ से इस तरीके से बालों को मैं कर रही हूं और साइड पॉफ जो होता है व कुछ मैं ट्राइद कर लहां चनसारे बालों पीचे तरफ बनाया है और उसके बाद यहां पर यूज कर रही हूं क्यां बालों को तो यहां पर यूज कर रही हूं मैं सिंपल सा क्लक उसे हम लगा देंगे और उसके बाद जो नीचे का बचा हुआ बाल है उसे अंदर की तरफ ले जाएंगे एंदेन अंदर की तरफ डालते हुए न हम क्या करेंगे कि अच्छे से उसे सिक्योर कर देंगे बॉबी पिंड लीजे आप जूड़ा पिंड लीजे किसी भी पिंड से आप अच्छे से सिक्योर कर देजिए इस तरीके से एक दम क्लीन सा आप देखिएगा पीछे की हैस्ट्रयल बनाने में थोड़ा सा दिक्कत आती है तो आप किसी का है फ्ले लीजेगा अगर आप चाहती है तो otherwise मैंने भी यहाँ पर बहुत ही मुश्किल से बनाया है यह सब पीछे मुझे भी नहीं दिख रहा था कि यह कैसा दिख रहा है अंदाज में ही मैंने इस तरीके से बनाया है तो यह वाला है स्टैल कुछ इस तरीके का है जो कि बहुत ही जादा खुबसूरत सा दिख रहा है आई होप कि आपको यह पसंद आ रहा होगा पढ़ते हैं नेक्स्ट है स्टैल की तरफ तो अब जो है style नम बनाने वाले हैं उसके लिए हमने इस तरीके से section निकाला है यहाँ पर मैं यूज कर रही हूँ puff maker और puff maker को मैंने बाल के अंदर इस तरीके से डाला और यहाँ पर मैं एक अचा सा puff बनाओंगी puff को इस तरीके से मैं clean करती जाओंगी और अच्छे से बॉबी पिल्म की हेल्प से यहां पर मैंने बालो को सिक्यूर कर दिया यहां पर आपको दिख रहा होगा थोड़ा-थोड़ा फ्लैट तो उसके लिए यहां पर हम इस तरीके का कॉम लेंगे और बालो को आगे की तरफ पुल करते जाएंगे जिसे हमारे बालो लोगे क상이 अधरिकका दिखता है और इसके बाद यहां पर हम क्या करेंगे कि तो सेक्षिन बालों के इस तरीके से दोने सेक्षिन को वालो करते जाएंगे और क्र गूमाती हुँए इस तरीके से यह बहुत ही यहां पर आपका मैसी वाला बन रेड़ी है जो कि आप कैरी कर सकते हो किसी भी आउटफिट के साथ चाहे वह वेस्टन हो ट्रेडिशनल हो को इसा भी आउटफिट हो बहुत जाद अच्छा दिखने वाला है तो बस यहां पर यह थे कुछ हैस्टाइल जो कि मैंने आप लोग क साथ शेयर किया है आई होब कि आप लोगों को यह पसंद आया होगा तो गर्मियों को ध्यान में रखके यह वाला है स्टाइल मैंने क्रियेट किया है और अच्छा लगा हो तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा